गुड मॉनिंग दोस्तों मैं एक के राज आज मैं आप लोग के लिए लेकर आए हैं इलेक्टो अस्टेटिक्स का जिसमें आपका पहला चेप्टर प्रहारा हैं बैदुतावे सेवंचेत्र जोकी एंसी आर्टी पर पुर्न रूप से अधारित हैं इसी एंसी आर्टी का one PDF या जान और विधुत्रोधी और One Point Four में आपको मिलेगा प्रेशंद्वारा अवेशन हमने क्या कि आवेशन की बेदियां बता है जैसे आवेशन की तीन विदियां होता है एक घर्षंद्वारा अवेशन एक चालंग्वार आवेशन और एक प्रेरन द्वारा आवेशन जो होता है इसको NCERT ने अपना मुख्रुप से टॉपिक बनाया है हमने आपको आवेशन की वीधिया मुख्रुप से टॉपिक बनाया है टाकि आपके उसके अंत्रगात सारव जंकारी मिलें क्योंकि बोड एक्जाम में आपको इन दो बिधियों से भी इन दो बिद्धी जो है आवेशन की उससे भी कोश्षन कुछ लिया गया था तो पहला टोपिक जो है उसमें है कि चालक और विदूत रोधी आप पढ़े होंगे कि चालक वे पदार्थ होते हैं जो आवेस मने अपने अंदर आवेस गमन करने की अनुमती देती है या जीस पदार से आवेस गमन कर सकता है या आवेस को गमन करने की अनुमती देती है वे पदार्थ चालक पदार्थ कराते हैं तामबा हो गया तो एसर चालक पदार्थ होते हैं क्योंकि यह अपने अंदर आवेश को गमन करने की अनुमति परदान करती है जब कि कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो आवेश को अपने अंदर से होकर गमन करने की अनुमति नहीं देती है वो ऐसे पदार्थ को हम कहते हैं व आवेश को गमन नहीं करने देता है तो उसको हम बिधुत रोधी पदार्थ कहेंगे मुख रूप से जो आपका टॉपिक है वो है आवेशन की बीधियां आपका आपका टॉपिक बनाया है वो आवेशन का बिधियां नहीं है उसमें बना गया है प्रेरन द्वारा आवेशन हमने कहा किया है कि आवेशन की जो बिधियां होती है वो तीन प्रकार के होते हैं कोई पदार्थ जो है वो आवेशित होती है वो तीन प्रकार सो होती है पहला घर् पार्ट सो वन में बता गया है आवेश के बारने तो आवेश किसी पदार्थ के अंदर आता कैसे हैं वह पदार्थ आवेशित होते कैसे हैं इसी को हम कहते हैं आवेशन यानि पदार्थ के आवेशन तो पदार्थ में जो आवेश आता है वो घरसन द्वारा आता है चालन बता दिया जा कि यह सकते हैं कि उस मनुष्रक दुख पहुंचाते हैं तब उसको मारते हैं था ऊने का लेकिन यहां पर व्लपदार्थ को अवेशित करने का है कि वह मुझ तिन तरीका है चले प्रेरन द्वारा आवиты explores पहले देख लिजे आप हीडिंग लगा लिजेगा घर्षन द्वारा आवेशन तो घर्षन द्वारा आवेशन में क्या होता है कि आवेशन की वह बीधियां है लिख लिजे आप कलम निकाल कर और कापी निकाल लिजे लिखिए कि घर्षन द्वारा आवेशन यहां आवेशन क वह बीधियां है, जिसमें कोई पदार्थ, दो पदार्थ होते हैं, जिसमें कोई दो पदार्थ, एक दूसरे के उपर रगड़ा जाता है, और रगड़ कर जब उसको दूर ले जाते हैं, तो क्या होता है, कि एक पर धन आवेशित होता है, एक पर रीन आवेशित होता है, या और एक पर माइनस आवेस आजाता है जैसे मालों कि एक कोई पदार्थ है दूसरा ये बी पदार्थ है और एक दोनों पदार्थ को जब आपस में रगड़कर दूर दूर ले जाते हैं तो ए पर धन आवेस आजाता है और बी पर री नावेस हो जाता है ऐसे होता कैसे है क्यों इलेक्टॉन को ग्रहन कर लेता है उस पर क्या जाती है रीन आवेश यानि इलेक्टॉन को निकलना इलेक्टॉन को डोनेट करना और इसेट करने पर निर्भर करता है क्यों पदार्थ धन आवेशित है या रीन आवेशित है अगर इस पदार्थ इलेक्टॉन को त्याग किया ह तो जितने इलेक्ट्रोन को डोनेट करेगा उस पदार्थ पर उतना ही पलस आवेस आजाएगी और जो पदार्थ किसी इलेक्ट्रोन को जितना ग्रहन करेगा उस पदार्थ पर उतना ही रीन आवेस आजाता है तो इस परकारे अधन आवेस है और वो रीन आवेस है एक एक जा क्या है कि कांच के छड़ यो धनावेशीथ हो जाता है और रेशम और कुछ चुका है question यह question कुछता है कि जब हम रेशम के धागे को कांच के टुकड़े से रगड़ेते हैं तो कोन धनावेशी प्रते हैं वह संद्वारा कोई पदाफ आवेसित कैसे होता है तो दो पदाफो को जब हम आपस में रगण कर उसको दूर दूर ले जाते हैं तो दोनों पदार्थ आवेशित हो जाती है इस विधी में जिसमें एक पदार्थ पर धन आवेश और दूसरे पदार्थ पर क्या जाता है रीन आवेश हो जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम दो पदार्थों को आपस में रगरते हैं तो इलेक्टॉन का आदान परदान होती है और जिस पदार्थ से इलेक्टॉन निकलता है उस पर धन आवेश आ जाता है और जिस पदार्थ में इलेक्टॉन जाता है उस पर रीन आवेश हो जाता है एक इसका बेस्ट इक्जामपल है कांच का छण और रेसम के धागे जब इन आवेशन कर सकते हैं, अब हैं दूसरा कि चालन द्वारा आवेशन, हम किसी पदार्थ को चालन द्वारा आवेशन कैसे करेंगे, तो चालन द्वारा आवेशन कैसे करेंगे, कि जब किसी आवेशित पदार्थ को, जैसे माल लो कि यह कोई पदार्थ है, जो क्या है, आवेशि यह पदार्थ क्या हो गया अनावेशित तो जब किसी आवेशित पदार्थ को अनावेशित पदार्थ के से असपर्स कराते हैं यहीं सटाते हैं तो क्या होता है कि अनावेशित पदार्थ भी आवेशित हो जाते हैं तो इस परकार किसी अनावेशित पदार्थ को आवेशित क को अनावेसित पदार्थ के संपर्क में ले जाते हैं यह CT आते हैं सपर्स कराते हैं तो अनावेसित पदार्थ भी आवेसित हो जाता है जैसे यहां पे आप देख रहें आप तीसरा पॉइंट है प्रेरन द्वारा आवेशन जो कि आपका NCRT का point है बहुत important point है आपके board exam के लिए यह point बहुत महत्पून है तो चलिए हम लोग जानते हैं कि किसी बस्तू को प्रेरन द्वारा हमावेशन किस परकार करेंगे तो चलिए आप प्रेरन द्वारा आवेशन जानने के पहले आप हमारे एक प्यारे नन्ही सी बेटी टिया से मिलाते हैं तो यह मेरी नन्ही सी और प्यारी बेटिया है जिसका नाम है टिया बेटा सभी को टाटा कर दिजे टाटा हां और हम उनीद करते हैं कि आप लोग इसे अ प्यार पार आपको बताना चाहेंगे प्रेलन द्वारा आभेशन इसमें क्या होता है यह आभेशन की वह भी धी है सता पर सवान प्राकृत के आवेश आ जाते हैं जैसे आप जान लिजे कि मान लो की यह कोई आवेशित पदार्थ है जिसके उपर धन आवेश है ऐसे अंदर में नहीं है उपर है धन आवेश है तो इस आवेशित पदार्थ को जब हम अनावेशित पदार्थ जैसे मान लो की कि अनावेशित पदाथ है यह क्या है अनावेशित पदार्थ है तो इसके संपर्क में जब लाते है तौ सावने वाले भाग होता उस पर विप्रित प्राकृत के आवफ तो नोहींHS हो जाता तो हमने देखा कि किसी पदार्थ को आवेशित करने की तीन वीधिया है एक घरसंद्वार आवेशन चालंद्वार आवेशन प्रेरंद्वार आवेशन इस आवेशन की वीधि में हम दो पदार्थ को आपस में रगड़ कर आवेशित करते हैं इस वीधि में हम दो एक आवेश पदार्थ को हम आवेशित पदार्थ से बीना असपर्स कराए हुए उसके समीप लाकर आवेशित कराते हैं तो इसी परकार और भी अगला पॉइंट जैसे हैं आपका इंसी आर्टी का जो यह 1.5 है उसमें है बैधुत आवेश के गून तो बैधुत आवेश के गून हम आपको पार्ट 3 में डाल देंगे आप उस वीडियो को जरूर देखें इसी परकार और भी पूरे वीडियो जानने के लिए हमारा हर पार्ट को देखें ताके आप बोड एक